नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपनी योटूब चैनल All Exam Guide Grouper दोस्तों इस वीडियो में मैं साइन्स के 150 कॉश्चन्स लेकर आया हूँ 2019 में हुए UPSC के एक्जाम, Railway के एक्जाम, SSC के, DRDO, बिहार दरोगा, SI, उत्राखंड, राजिस्थान, मद्यप्रदेश इन सभी राजियों में जो भी एक्जाम हुए हैं उसमें Common Science के कॉश्चन्स जो पूछे गए हैं 150 कॉश्चन्स की सीरीज आपके लिए लेकर आया हूँ मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ One Liner format में है सारे कॉश्चन तो ये 150 कॉश्चन हम बहुत कम समय में complete करेंगे तो वीडियो पर अंध तक बने रहेगा 2019 में पूछे गए ये Common Cautions हमेशा से पूछे जाते हैं और 2020 में आने वाले SSC और Railway के एक्जाम में 101% पूछे जाएंगे तो वीडियो को अंत तक बिना Skip किये जरूर देखेगा और लास्ट में अपना valuable comment जरूर शेयर करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें इसके लिए आप पूर्ण रूप से स्वतंत्र है सबसे सक्त कौन सा पदार्थ होता है तो सबसे सक्त हीरा होता है हीरे के संबंद में कैरेट क्या है तो कैरेट से हीरे का weight पता चलता है कौन सा कारबन का एक अपर रूप नहीं है तो हेमेटाइड कारबन का अपर रूप नहीं है हेमेटाइड लोहे का आयस्क है मैं डायरेट कॉशन आंसर इसलिए बता रहा हूँ कम समर में हम ज़्यादा कॉशन कवर कर लेंगे कौन विद्दुत और उश्मा का सुचालक होता है तो ग्रेफाइड इसका सहीत्र हो जाएगा किसको पैंसिलों में प्रियुक्ट किया जाता है तो ग्रेफाइड इसका राइटांस हो जाएगा ग्रेफाइड पैंसिल में प्रियुक्ट किया जाता है सुस्क सेल अर्थात ड्राइ सेल की धनात्मक्षड किसकी होती है तो ये ग्रेफाइट की बनी होती है अगले कौशन पर चलते हैं निम्नलिखत मैंसे कौन सा अच्छा इसनेहक है तो ग्रेफाइट चूर्ण या ग्रेफाइट जो है अच्छा इसनेहक के रूप में काम करता है न्यूक्लियर रियक्टर में प्रियोग किया जाने वाला बिमंदक क्या है तो ग्रेफाइट का उप्योग न्यूक्लियर रियक्टर में बिमंदक की रूप में करते हैं अगले कॉशन पर चलते हैं रेडियो कार्बन डैंटिंग से किसका निधारन होता है तो जीवाश्मों की आयू का निधारन रेडियो कार्बन डैंटिंग से होता है कच्ची चीनी को रंग वहीन करने हितू किसका प्रयोग किया जाता है तो कच्ची चीनी को रंग वहीन करने के लिए एनिमल चारकोल का प्रयोग करते हैं रग्त तप्त कार्बन पर जल वास्प प्रवाहित करने पर कौन सी गैस प्राप्त होती है तो जल गैस प्राप्त होती है हीरे का जवाहरात के रूप में प्रयोग क्यों किया जाता है तो हीरे का जवाहरात के रूप में प्रयोग उसके अपवरतनांग गुण के कारण किया जाता है Carborandum निमलिखित मैंसे किसका दूसरा नाम है तो silicon carbide का दूसरा नाम है Carborandum next question की तरव चलते हैं कोईले के निमलिखित प्रकारों मैंसे किस एक मैं 6 प्रकारों की अपिक्षा अधिक प्रतीशत अंस-carbon होता है तो anthracite में अधिक प्रतीशत अंस-carbon का होता है किसको भूरा कोईला कहा जाता है तो लिगनाइट को भूरा कोईला के नाम से जाना जाता है अगले कौशन की तरफ चलते हैं अगला कौशन देख लेते हैं मुलायम कोईला के नाम से किसे जाना जाता है तो बिटूमिनस कोईले को मुलायम कोईला के नाम से जाना जाता है very important question है ये दोन जलती हुई सीक को nitrogen से भरे जार में ले जाने पर क्या हो जा तो जलती हुई सीक अगर nitrogen से भरे जार में अगर आप लेकर जाते हैं तो वो बुझ जाएगी क्रत्रिम गर्बाधान के लिए बैलों के वीरे को किसमे रखा जाता है तो द्रवित nitrogen में क्रत्रिम गर्बाधान के लिए बैलों के वीरे को रखा जाता है अगले question पर चलते हैं वायू का मुखिस संगटक क्या है तो वायू में सबसे ज़्यादा nitrogen उपस्तित रहती है फ्लेश बल्बों में किसके वायू मंडल में मैगनीशियम का तार रखा जाता है तो फ्लेश बल्बों में nitrogen के वायू मंडल में मैगनीशियम का तार रखा जाता है शरीर में रख्ट का औसत आयतन कितना होता है तो शरीर में 5-6 लिटर रख्ट होता है DNA का full form क्या है तो new click अमल का एक वर्ग है DNA और इसका full form आप हमें comment box में share करिए मानव शरीर में प्यूश ग्रंथी कहां अवस्थित होती है तो मानव शरीर में प्यूश ग्रंथी मस्तिस्क में अवस्थित होती है डिप्थेरिया बीमारी प्रभावित करती है तो डिप्थेरिया बीमारी जो है गले को प्रभावित करती है टेलिविजन का विश्कार कौन था तो टेलिविजन का विश्कार जेल बेर्ड ने किया था गतिच उर्जा का व्यंजक क्या है तो एक बटे दो एमवी स्क्वेर गतिच उर्जा का व्यंजक है प्रती धोनी किस गुण के कारणों सुनी जाती है तो ध्वनी तरंगों के परावर्तन के कारण प्रती धोनी सुनी जाती है अगले कौशन पे चलते हैं यदि वह दरपड्ड पिन की तरफ 10 cm खिसक जाए तो उसका प्रदिबं कितनी दूर खिसकेगी उतनी दूर उसमें पिन का प्रदिबं खिसक जाएगा अगले कौशन की तरफ चलते हैं देखतें क्या पूशन गया है जब लिफ्ट उपर की ओर जाती है तो आदमी का भार वास्तविक भार से कम होता है कारण क्या है तो उसकी चाल उपर की ओर समरूप होती है इसलिए उपर जा रही लिफ्ट में आदमी का भार वास्तविक भार से कम होता है कौन से रंग का तरंग देर्द सबसे अधिक होता है तो लाल रंग का तरंग देर्द सबसे अधिक होता है वायू मंडली परत जो बेतार संचार हितू प्रयोग की जाती है तो आइनो स्फियर में बेतार संचार प्रयोग की जाते हैं कीडों के अध्यन को क्या कहते हैं तो एंटोमोलोजी कहते हैं कीडों के अध्यन को खून को बहने से रोकने के लिए कौन सा बिटमिन इस्तिमाल होता है या कौन सा बिटमिन भाग लेता है तो बिटमिन के खून के बहने को रोकने के लिए प्रयोग किया जाता है ध्वनी की त तीवरता मापने के लिए कौन सा यंतर प्रयोक्त करते हैं तो ओडियो मीटर का प्रयोक करते हैं द्वनी की तीवरता मापने के लिए कैलोरी किसकी एक आई है तो कैलोरी उस्मा की एक आई है कौन सा पदार्थ बहुत कठोर और बहुत तन्य होता है तो टंगस्टन जो है जिस हाल में वेज्ञानिकों ने पदार्थ के कौन से सबसे छोटे भाग का विश्कार किया है तो उसका सबसे छोटे भाग का नाम है क्यों रख सुश्क सेल क्या है तो प्रात्मिक सेल को हम सुश्क सेल भी कहते हैं यूरिया को प्राइह खाद की तरह उपयोग क्यों किया जाता है क्योंकि यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतीशत अधिक होता है इसके लिए यूरिया को खाद के रूप में प्रयोग करते हैं एक बैरल में कितने लीटर होते हैं तो एक बैरल में 169 लीटर होते हैं समुद्र प्रत्वी की सता पर लगबग कितने प्रतिशत भाग को घेरे हुए है तो लगबग 71 प्रतिशत भाग को समुद्र प्रत्वी की सता पर घेरे हुए है प्रकास का रंग मूल रूप से किस पर निर्भर करता है तो प्रकास का रंग मूल रूप से प्रकास के तरंग दैर्द पर निर्भर करता है सूरे में उर्जा का इस्त्रोथ क्या है तो हाइड्रोजन का सलियन सूरे में उर्जा का प्रमुक इस्त्रोथ है कौन रासाइनिक प्रतिक्रियाओं में भाग लेते हैं तो बाहरी सेल के इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होती है वे रासाइनिक प्रतिक्रियाओं में भाग लेते हैं एक तत्यो को दूसरे तत्यो में बदलने के लिए आवश्यक क्या है तो रासायनिक प्रतिक्रिया के द्वारा हम एक तत्यो को दूसरे तत्यो में बदल सकते हैं अगले कौशन पे चलते हैं नाबिकी सेंत्र में moderator का काम क्या होता है तो neutron की गती को धीमा करना नाबिकी सेंत्र में moderator का काम होता है प्रत्वी के वातावरण में oxygen तथा nitrogen का प्रतिशत मिलकर कितना बनता है तो प्रत्वी के वातावरण में oxygen और nitrogen का प्रतिशत मिलकर लगबग 99 प्रतिशत बनता है अल्ट्रा वायलेट किरणों के हानिकारक प्रभाव से हम लोगों को कौन सी परत बचाती है तो अल्ट्रा वायलेट किरणों के हानिकारक प्रभाव से हम सभी को ओजोन परत बचाती है कौन सा गैस चूने के पानी को दूधिया रंग में बदल देता है तो कारवंड़ी अक्साइड जो है वो चूने के पानी को दूधिया रंग में बदल देती है ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदाई गयस कौनसी है तो कारवन डाई अकसाइड गयस जो है ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदाई गयस है अगले कौशन पर चलते हैं ग्लुकोस का रासाइनिक सूतर क्या है C6H12O6 glucose का रासाइनिक सूतर है very important question साधारन तह जब धातु तनू अमले से प्रतिक्रिया करती है तो क्या बनता है तो साधारन तह जब धातु तनू अमले से प्रतिक्रिया करती है तो hydrogen gas निकलती है next question देखते हैं वह पौधा कौन सा है जो oxygen की अनुपस्थिती में स्वशन कर सकता है तो क्लोरेला एक ऐसा पौदा है जो ऑक्सिजन की अनुपस्थिती में स्वसन कर सकता है अगले कौशन पे चलते हैं प्लेग की बीमारी किस जीवानू के द्वारा फैलती है तो पाश्चुरेलाप्टेसिस नाम के जीवानू के द्वारा प्लेग की बीमारी फैलती है पाश्चुरेलाप्टेसिस कोशिका के किस भाग को साइट आफ कंट्रोल कहा जाता है तो केंदर के ताप का इस्थाई कौन रखना का सरीर के ताप को कौन इस्थाई रखता है तो हाइपो थैलमस गंती जो है वो शरीर के ताप को इस्थाई रखती है सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है तो ब्रहस्पती सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है वाटर गैस किस-किस का मिश्रण है तो carbon monoxide और hydrogen gas का मिश्रण है water gas इस पात में carbon की मातरा कितनी होती है तो 0.5% से लेकर 1.5% तक इस पात में carbon की मातरा होती है hydrogen के समस्थानिक कितने होते हैं तो hydrogen के 3 समस्थानिक होते कौन कौन से होते हैं मैंने live class में आपको पढ़ाया है मैं रोज शाम को 7 बजे से 8 बजे तक live class लेता हूँ अपने channel पर तो आप हमारे channel को subscribe करके bell icon का बटन जरूर दबा दीजेगा जिससे आप भी live class में जुड़ सके East का प्रियोग किया जाता है किसके लिए तो double roti बनाने में East का प्रियोग करते हैं चिकिससा सास का जनग किसे कहा जाता है तो hippocrates को चिकिसा सास का जनंग कहते हैं और चिकिचक अपनी परहाई पूरी करने के बाद में hippocrates की किताब पर हाँत रख कर ही सापत लीते हैं अपने करियर की शुरुआत करने के लिए अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महीला कौन थी तो वैलेंटीना तेरस कोवा अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महीला थी काच अर्थात बालू काच बालू मतलब ग्लास सेंड में मुख्यतों क्या उपस्थित रहता है तो ग्लास सेंड में सिलीका उपस्थित रहती है कैंसर के अध्यन को क्या कहते हैं तो ओंकोलोजी कैंसर का अध्यन कहलाता है प्रोथॉम्बिन कहां बनता है तो प्रोथॉम्बिन यक्रत में बनता है समुद्री जल का पियेच मान कितना होता है तो लगबग 8.4 समुद्री जल का पियेच मान होता है डच धातू किसका मिश्रण है तो तामा और जस्ते का मिश्रण है डच धातू प्रत्वी की आ़सत घंत तो प्रत्वी का आ़सत घंत 5.5 ग्राम प्रदी क्यूबिक सेंटीमिटर इस कॉशन के लिए साय उत्र हो जाएगा मश्रूम एवं सोयाबीन में बहुतायत क्या मिलता है तो मश्रूम और सोयाबीन में प्रोटीन की मात्रा सबसे जादा होती है प्लाश्टर आप पैरिस के जमने में क्या मिला होता है तो प्लाश्टर आप पैरिस के जमने में निर्जली करण सहायक है माफ करिएगा कॉशन जो अलग है प्लास्टर और पैरिस के जमने में निर्जली करन प्रक्रिया काम करती है प्रोटोन के निर्माण में आधार भूत एकाई क्या है तो प्रोटोन के निर्माण की आधार भूत एकाई अमीनों अमल है क्वांटम सिद्दान के प्रदिपादक कौन थे तो प्लांक ने क्वांटम सिद्दान दिया था मिल्क आप मेगनीशा का सूत्र क्या है तो MGOH मिल्क आप मेगनीशा का सूत्र कहलाता है सारे कौशन 2019 के एक्जाम में पूछे गए हैं 30% ही newly questions होते हैं सेवालों का अध्यन क्या कहलाता है तो सेवालों का अध्यन phycology कहलाता है बुद्ग्रह सूरी की एक परिक्रमा करने में प्रत्वी के कितने दिनों के बराबर समय लेता है तो बुद्ग्रह सूरी की एक परिक्रमा करने में प्रतवी के 88 दिनों के बराबर समय लेता है कोहरा बनने की संभावना कब जादा होती है तो जब थंडी धारा पर गर्म नमी युक्त हवा बहती है थंडी धारा मतलब थंडी धारा पर गर्म नमी युक्त हवा बहती है तब कोहरा बनने की संभावना प्रबल होती है मानव गुर्दे में बनने वाली प्रत्वी में अधिक्तम बांत्रा में क्या पाया जाता है तो कैल्सियम ऑग्जलेट पाया जाता है जो मानव गुर्दा होता है उसमें जो पत्थरी बनती है उसमें calcium oxalate की अधिकता होती है नरलेंगिक हार्मोन क्या है तो टेस्टोइस्टिरोन नरलेंगिक हार्मोन कहलाता है chlorophyll में कौनसा धातू आयन पाया जाता है तो chlorophyll में magnesium पाया जाता है next question पर चलते हैं अगला question देखे आपसे पूशा गया है टीबिया नामक हड़ी कहां पर पाय जाती है तो पैर के निचले भाग में टीबिया नामक हड़ी पाय जाती है प्रती दीप्ती बल्ब में कौनसी गैस भरी जाती है तो प्रती दीप्ती बल्ब में mercury oxide और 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 नियान मर्क्यूरिक ऑक्साइड एवं नियोन गैस का मिश्रण प्रतिदीप्ती बल्ब में भरा जाता है डाइनेमो का आर्मेचर किसका बना होता है तो लोह चुम्ब की पदार्थ से डाइनेमो का आर्मेचर बना होता है डॉपलर प्रभाव किस से सम्मंदित है तो डॉपलर प्रभाव ध्वनी से सम्मंदित है प्रकास का जल में वेग कितना होता है तो दो दसंबलव दो पांच गुड़ित दस के उपर आठ की घात मीटर प्रती सेकंड प्रकास का जल में वेग होता है सबसे कम चालग धातू कौन सी है तो सीशा अर्थात लेड सबसे कम चालग धातू है तिन का लैटन नाम क्या है तो तिन को इस्टैनम के नाम से डिनोट करते हैं तिन का लैटन नाम इस्टैनम है सरवादिक योगिक बनाने वाली अक्रिय गैस कौन सी है तो जीनौन जो है आपकी सरवादिक योगिक बनाने वाली अक्रिय गैस है सबसे बड़ा जीवानू किस में होता है तो साइकस में सबसे बड़ा जीवानू होता है विस्पोटी RDX किस नाम से जाना जाता है तो मार्केट में उसे T4 के नाम से जाना जाता है RDX जो होता है हाइड्रोफोबिया रोग किसके कारण उत्पन होता है तो विशाणू के कारण उत्पन होता है हाइड्रोफोबिया रोग प्राकृतिक गैस का मुक्य घटक क्या है तो मीथेन जो है प्राकृतिक गैस का मुक्य घटक है विटमिन C का सर्वोत्तम इस्त्रोथ क्या है तो आवला विटमिन C का सर्वोत्तम इस्त्रोथ है मानव शरीर में गुर्दे का प्रमुक काम क्या है तो शरीर से बेकार द्रवे को बाहर निकालना मानव शरीर में गुर्दे का काम है किसकी कमी से रतौंधी रोग होता है तो बिटमिन A की कमी से रतौंधी रोग होता है राइबोजोम पादप का भूमिगत प्रारूप क्या है तो राइबोजोम पादप का भूमिगत प्रारूप तना है चेचक के टीके का विश्कार किस ने किया था तो एडवर्ड जेनर के द्वारा चेचक के टीके का विश्कार किया गया था शरीर में कुल कितनी हड़ियां होती है तो शरीर में कुल टोटल 206 हड़ियां होती है शरीर की सबसे लंबी हड़ि कौन सी है तो फीमर जो है जो की जांग में उपस्तित होती है जिसे उरू हड़ि भी बोला जाता है शरीर की सबसे लंबी हड़ि होती है शरीर में सबसे मजबूत हड़ी कौन सी होती है तो जबडे की जो हड़ी होती है शरीर की सबसे मजबूत हड़ी होती है हृदय एक मिनिट में कितनी बार धड़कता है तो हृदय एक मिनिट में 72 बार धड़कता है खून का रंग लाल होने का कारण क्या है तो हीमोगलोविन के कारण खून का रंग लाल होता है हीमोगलोविन किसका यॉगिक है तो हीमोगलोविन प्रोटीन का यॉगिक कहलाएगा अगला कॉशन देखे लाल रख्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है तो 120 दिन लाल रख्त कणिकाओं का जीवन काल होता है रुधिर को ठकका जमने में सहायक कौन सी है तो विटमिन के जो है रुधिर के ठकका जमने में सहायक है रुधिर का तरल भाग क्या कहलाता है तो रुधिर का तरल भाग प्लाजमा कहलाता है रग्त समू में सर्वदाता और सर्वग्राही रग्त समू कौन सा है तो सर्वदाता है आपका O और सर्वग्राही है AB ग्रुप तो ये ग्रूप जो है एक्जाम में पूछे जाते हैं important question नूट कलीजेगा पित कहां से उत्पन होता है तो पितरस जो है यक्रत में उत्पन होता है स्वस्त मनुष्य रक्षाप कितना होता है तो 128.6 systolic, diastolic स्वस्त मनुष्य का रक्षाप blood pressure होता है रक्त में अशुदع-पदार्थों को कौन अलग करता है तो kidney जो है रक्त में अशुदع-पदार्थों को अलग करती है शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौनसी होती है तो तंत्रिका कोशिका जो है सरीर की सबसे बड़ी कोशिका है हाइड्रोफोबिया किसे सम्दित है तो कुत्ते के काटने से सम्दित है हाइड्रोफोबिया रोग वाईरोलोजी किसे संबंदित है तो विशाणू के अध्यन से संबंदित विज्ञान को वाईरोलोजी कहते है खून का थक्का किसके कारण नहीं जमता है तो हीमोफिलिया अगर रोग होता है तो इसमें खून का थक्का नहीं जमता है ट्रोकोमा और ग्लुकोमा रोग किस अंग से संबन्दित हैं तो ये आखों में होने वाले रोग हैं ट्रोकोमा और ग्लुकोमा अगला कॉशन देखिए प्लाजमोडियम परजीवी क्या है तो मलेरिया रोग का परजीवी है प्लाजमोडियम पॉजी ट्रॉन किसका प्रतीकण है तो इलेक्ट्रॉन का प्रतीकण है पॉजी ट्रॉन जणों के रूपांतरन का उदाहरण क्या है तो मूली गाजर और शकरकंद ये जणों के रूपांतरन है जिसको हम खाते हैं तने के रूपांतरन का उधारन क्या है तो आलू, अद्रक, प्याज ये सभी तने के रूपांतरन में आते हैं लोह की मातरा सरवादे किसमे होती है तो पालक के पत्तों और थाथ हरी सबजियां भी कभी कभी आंसर होता है लेकिन सबसे आदा पालक के पत्ते ही आंसर में आते हैं स्वस्त शरीर में खून की मात्रा कितनी होती है तो 5-6 लिटर स्वस्त शरीर में खून की मात्रा होती है वायू मंडल में ऑक्सिजन की मात्रा संतुलित किसके कारण होती है तो प्रकास स्रंसलेशन अभिक्रिया के कारण वायू मंडल में ऑक्सिजन की मात्रा संतुलित होती है कवकों का अध्यन क्या कहलाता है तो माइकोलोजी कवकों का अध्यन कहलाता है हड्डियों में मुख्य तो क्या पाया जाता है तो हड्डियों में कैल्शियम वाफ फास्पोरस मुख्य रूप से पाया जाता है मानव में गुर्षूत्रों की संक्या कितनी होती है तो मानव में 46 या 23 जोड़े गुर्षूत्र होते है रक्त कणिकाओं का निर्मार कहा होता है तो अस्थी मज्जा अर्थात बोन मेरो में रक्त कणिकाओं का निर्मार होता है इंसुलिन सरीर में कहा बनती है तो अगनाशय की बीटा कोशिकाओं में इंसुलिन सरीर में बनती है पिटूटरी ग्रंथी जिसे हम माश्टर ग्रंथी भी बोलते हैं शरीर के किस भाग में होती है तो ये मस्तिस्क में उपस्तित होती है दो प्रमुग वंशानुगत रोग कौन-कौन से हैं तो एक तो वरणांदता है और एक हीमोफीलिया है थाइरोक्सिन हार्मोन कहां से स्त्रावित होता है तो थाइरोइट ग्रंथी से थाइरोक्सिन हार्मोन स्त्रावित होता है मचलिया कहां से सांस लेती है तो मचलिया जो है गिल्स के द्वारा सांस लेती है बिटमिन एका सरवत्तम स्त्रोथ है तो गाजर जो है बिटमिन एका सरवत्तम स्त्रोथ है जठर रस में पाया जाता है तो जठर रस में हाइडरो क्लोरिक अर्थात HCL पाया जाता है Very important question is note कर लीजिएगा लाइकेन में परसपर सजीवी कौनकौन से मौजुद होते हैं तो लाइकेन में कवक और सहवाल मौजुद होते हैं लार में पाया जाने वाला एंजायम कौन सा है तो अगले कौशन पर चलते हैं भोपाल गैस कांट जोकी 1984 में हुआ था उसमें किस गैस का रिसा हुआ था तो उसमें मिथाइल आईसोसाइनाइट जिसे आप M.I.C. मिक गैस के नाम से भी जानते हैं हुआ था काला हीरा और काला शीशा किसे कहते हैं तो काला हीरा कहेंगे कार्वोनेडो को और काला शीशा कहेंगे गरिफाइड को शरीर की सबसे छोटी अश्थी कौन सी होती है तो इस टेपी सस्थी जिसे आप कान में पाएंगे इस टेपी सरीर की सबसे छोटी अस्थी कहलाईगी जीवन रक्षक हार्मोन कौन से कहलाते हैं तो एड्रिनल ग्रंती से इस्त्रावित होने वाले हार्मोन जीवन रक्षक हार्मोन कहलाते हैं प्रकास संस्लेशन अधिक्तम कहां होता है तो लाल रंग के प्रकाश में प्रकाश संसलेशन अधिक्तम होता है तो दोस्तों ये थे 150 कॉशन जो 2019 में हुए हर उस एक्जाम में पूछे गए थे जिनको आपने भी दिया होगा चाहें वो SSC हो चाहें वो आपका UPSC हो या आपका DRD हो बिहार दरोगा हो बिहार SI हो दिली पुलिस के एक्जाम राजेस्थान में हुए एक्जाम इन सभी एक्जाम में ये साइंस के कॉमन कॉशन पूछे गए थे तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट करके हमें जरू बताएं कमेंट करके बताने के साथ साथ वीडियो की लिंक को गुरूप सुमें जादा सज्यादा शेयर करें जिससे चैनल के इस वीडियो को और भी लोग देख सकें वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरू करिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें और घंटी कचिन जरू दबा दीजेगा जिससे आपको हर क्लास का नोटिविकेशन मिले और आपके कोई भी कॉशन ना छूटे दोस्तो अपना सपोर्ट जरूर दीजेगा वीडियो को जाज ज्यादा शेयर जरू करिएगा मिलते हैं इसके नेक्ष पार्ट में तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने वीडियो अंतक देखा बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों जाते जाते मैं आपसे एक surprise question पूछ रहा हूँ आपको बताना है हाली में किंदो केंदर शाषित प्रदेशों को एक साथ मर्ज करके सिंगल कर दिया गया है आप समझ पा रहे हूँगे मैं क्या पूछ रहा हूँ कि किंदो केंदर शाषित प्रदेशों को एक कर दिया गया है कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करेगा अगर आपको पता है नहीं पता है तो आप पूछेगा मैं आपको बताऊंगा लेकिन कमेंट करके जरूर बताईएगा तो दोस्तों मिलते हैं नेक्श पार्ट में तब तक लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन शुब हो